Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं कपिल शांडिल्य ईवीएस क्लासेस में। ठीक है, रिवीजन पर्पज से ये वीडियो फिर से बनाया है। ठीक है, इसके कुछ क्वेश्चंस हैं जिसमें नए कुछ ऐसे पर्सनालिटी दिखाई देंगे जो कि सोशल रिफॉर्मिस्ट रहे हैं इंडिया के अंदर। ठीक है, इसके अलावा जो सोशल रिफॉर्म्स और जो थोड़ा सा सिविल सर्विस में रिफॉर्म किया गया था उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी हम इसमें कवर करेंगे। जल्दी से क्वेश्चन रीड करते हैं। The question is, who became the first Indian to be the member of British Parliament? तो ब्रिटिश पार्लियामेंट का फर्स्ट पर्सन कौन था जो मेंबर बना? ठीक है, इंडिया इंडियन था, first Indian to be the member of British Parliament. तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में सिलेक्ट होना, ठीक है, पहला व्यक्ति कौन था जो कि इंडियन था? देखिए, ज्योतिबा फूले, पंडिता रमाबाई, दादा भाई नौरोजी, सत्येंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, तो हम देखेंगे ज्योतिबा फूले से हमने कुछ पिछले वीडियो में आपको बताया था, इससे क्वेश्चन जो बनता है वो बता दिया है। पहले हम आंसर देखेंगे। The answer is Dada Bhai Naoroji. He was the first Indian to be selected in the British Parliament. ठीक है, इसके अलावा ना एटीन सिक्सटी सिक्स में इन्होंने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी। ये ईस्ट इंडिया एसोसिएशन इसलिए स्थापित की गई थी ताकि इंडियंस के जो इश्यूज हैं वो ब्रिटेन में, ये ब्रिटेन में स्थापित की थी, वहाँ ब्रिटेन के लोगों को नहीं पता चलते हैं प्रॉब्लम्स, तो उस प्रॉब्लम्स को जो है उनके सामने रखने के लिए ये ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी। इसके अलावा इन्होंने जो है एक और चीज़ किया था, जो एक पुस्तक लिखी थी poverty and un-British rule in India, और इसी पुस्तक के अंदर इन्होंने बताया था कि there is drain of wealth, un-British rule in India. तो इन्होंने एक कंसेप्ट दिया ड्रेन ऑफ वेल्थ, धन का बहिर्गमन कहते हैं इसको। ठीक है, उसमें बताया कि किस तरीके से किस किस तरीके से इंडियंस का जो वेल्थ है वो ड्रेन किया जा रहा है, ब्रिटेन के अंदर ले जाया जा रहा है। और इन्होंने फर्स्ट टाइम जो है पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय जो है इंडिया की जो है कैलकुलेट की। तो इस तरीके से ये चीज़ें इनसे पूछी जाती हैं। ये पहले शायद हो चुका है। नेक्स्ट अब बाकी ऑप्शंस पे देखते हैं। हमारा आंसर तो हो गया दादा भाई नौरोजी। ज्योतिबा फुले सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। Satyashodhak Samaj was a social reformist movement, और इसके द्वारा जो है ऊंच नीच भेदभाव महाराष्ट्र में जो था, ठीक है, ऊंची जाति निम्न जाति इस तरीके से भेदभाव किया जाता था। ठीक है, इस चीज़ का जो है इन्होंने विरोध किया। Pandita Ramabai was also a female social reformist. इससे ज़्यादा क्वेश्चन हालांकि पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन फिर भी माइंड में रखना है कि महिला शिक्षा से रिलेटेड ये रही थी। अब बात करते हैं एक और ऑप्शन की, सत्येंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, इससे रिलेटेड एक बात मैं आपको बताऊंगा। अठारह सौ तिरेपन का जो एक्ट आया था, तो चार्टर एक्ट चल रहे थे बीस बीस साल के गैप पे, अठारह सौ तेरह अठारह सौ तैंतीस और फिर उसके बाद अठारह सौ तिरेपन, तो इस एक्ट में एक नई चीज़ की गई थी कि जो सिविल सर्विस परीक्षाएं जो कि शुरुआत की गई थी किसके द्वारा, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। तो इस परीक्षा में जो है पहले नॉमिनेटेड किया जाता था, मतलब अपॉइंट किया जाता था, नॉमिनेट किया जाता था, कोई एग्जाम नहीं होता था। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो थे, जो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इकोनॉमिक चीज़ों को देखते थे, वही नॉमिनेट कर देते सिविल सर्वेंट्स को, यानी कि इंडियंस के लिए कोई शे नहीं था, इंडियंस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे क्योंकि सारे नॉमिनेट होकर आके थे आते थे इंग्लैंड से ही। लेकिन अठारह सौ तिरेपन में जो एक्ट आया, उस अठारह सौ तिरेपन के एक्ट में ओपन एग्जाम के थ्रू जो है सिलेक्शन का एक प्रोसेस लेके आए और उसमें जो है इंडियन भी पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन एग्जाम होता था ब्रिटेन के अंदर। तो ब्रिटेन के अंदर जाके इस व्यक्ति ने सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये टैगोर फैमिली से रिलेटेड है, देवेंद्र नाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर, सत्येंद्र नाथ टैगोर, हम बहुत सारे नाम पढ़ चुके हैं। तो ये कलकत्ता से थे। The first Indian to be selected in civil service, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, first Indian to be selected in civil service, तो this is the right answer अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन यहाँ पर first Indian to be selected in the as the member of British Parliament is Dadabhai Naoroji, ठीक है। Next question is who was the first Indian to be clear to clear Indian service civil service test, तो हम ये कर, कर चुके हैं। देखिए रविंद्रनाथ टैगोर, देवेंद्रनाथ टैगोर, सत्येंद्रनाथ टैगोर, दादा भाई नौरोजी, सारे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, सभी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Debendranath Tagore was associated with Tattva Bodhini Sabha. Tattva Bodhini Sabha was established by Debendranath Tagore to inseminate, मतलब प्रचार करने के लिए ब्रह्म समाज से ये प्रभावित थे, तो उसके ही जो उपदेश थे, उनकी जो शिक्षाएं थी, उसको प्रचारित करने के लिए, राजा राममोहन से रिलेटेड चीज़ों को प्रचारित करने के लिए उन्होंने स्थापित की थी और वो वो की जाती थी तत्व बोधिनी पत्रिका के द्वारा। तो तत्व बोधिनी पत्रिका भी इन्होंने ही शुरू की थी, ठीक है। तो ये पहले भी कर चुके हैं, बाद में ये इसको मर्ज कर देते हैं ब्रह्म समाज के अंदर, ठीक है। उसके बाद देखिए सही आंसर हमारा तो ये है सत्येंद्र नाथ टैगोर, क्योंकि यही सिलेक्ट हुए थे सबसे पहले सिविल सर्विस परीक्षा में। अठारह सौ तिरेपन के एक्ट के बाद जो टेस्ट शुरू हुआ तो इंडियन भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ओपन एग्जाम शुरू हो गया था। उसके अलावा रविंद्रनाथ टैगोर से रिलेटेड जो एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इन्हें गुरुजी की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने दी थी, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने एक गोरा नाम से एक पुस्तक लिखी थी जो बहुत फेमस है, एक गीतांजलि नाम से पुस्तक लिखी थी, ठीक है। गीतांजलि पुस्तक के लिए इन्होंने गीतांजलि पुस्तक के लिए इन्होंने इनको वो मिला था जो नोबेल पुरस्कार मिला था साहित्य का, ठीक है, नोबेल पुरस्कार मिला। इसके अलावा इनको जो है सर की उपाधि दी गई थी। बाद में जो इन्होंने नाइटहुड की उपाधि जो थी वो वो इन्होंने जब नाइनटीन नाइनटीन का अटैक होता है, किसके ऊपर होता है, सॉरी अटैक नहीं, वो जलियांवाला हत्याकांड होता है, तो अब ये इसको छोड़ देते हैं। अब है दादा भाई नौरोजी, बहुत बार रिपीट हो चुका है, इसको रिपीट नहीं कर रहे हैं, तो ये सही आंसर हो गया हमारा, ठीक है। बाकी हमने ऑप्शन देख लिए। Next question is who played important role in passing of widow remarriage act. Widow remarriage act एक एक्ट ऐसा था, पहले जो है विडोज को बहुत यातना का जीवन जीना पड़ता था, मतलब वो शादी तो कर ही नहीं सकती थी। इसके अलावा उनको अछूतों की तरह जो है उसको उनके साथ जो है अनटचेबल माना जाता था, एक कमरे के अंदर उनको कंफाइन कर दिया जाता था, ठीक है, उससे बाहर नहीं जा सकते थे, ठीक है। खाना भी उनको शायद एक ही टाइम खाना पड़ता था, कम खाना खाना होता था उनको, और बिल्कुल सिंपल कपड़े पहन के और कहीं बाहर नहीं निकलना होता था, और एक कंपनी जैसे एक जेल के अंदर बैठना है इस तरीके से उसको रहना होता था। तो इस विडो रीमैरिज एक्ट के लिए जो है, क्योंकि ये वैदिक सभ्यता में विधवा पुनर्विवाह था, लेकिन बाद में जो है वो बंद कर दिया गया, तो इसके लिए प्रयास किया पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, और इनके प्रयासों से अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड कैनिंग ने क्या किया, विडो रीमैरिज एक्ट को पास कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा सही आंसर है। सावित्रीबाई फुले, ये ज्योतिबा फुले की वाइफ है, ज्योतिबा फुले, ठीक है। सावित्रीबाई फुले ने जो है महिला शिक्षा के लिए काम किया था। तो ज्योतिबा फुले जो है इन्होंने क्या किया था, इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, ये हमने पहले भी देख लिया है। That was establish in Mumbai, in Maharashtra, sorry Bombay. Satyashodhak Samaj, truth finding society. Raja Mohan Roy से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इन्होंने मिरातुल अखबार नाम से अखबार निकाला, ये हमको पता ही है, ठीक है। और संवाद कौमुदी नाम से इन्होंने एक पत्रिका निकाली थी। ये क्वेश्चन हम रिपीट कर लेते हैं क्योंकि ये रिवीजन हुए काफ़ी टाइम हो गया है। उसके बाद राजा राम मोहन राय से रिलेटेड और क्या बातें हम याद रख सकते हैं, the father of India, modern India है, ठीक है। इसके अलावा वेदांत कॉलेज और Hindu college were established by him, ठीक है। वेदांत कॉलेज और हिंदू कॉलेज इनके द्वारा एस्टेब्लिश किए गए थे। वेदांत कॉलेज में जो है वेस्टर्न और इंडियन एजुकेशन को को जो है दोनों को पढ़ाया जाता था, और हिंदू कॉलेज में जो है संस्कृत खासतौर से उस चीज़ को पढ़ाया जाता था। देवेंद्र नाथ टैगोर टैगोर से रिलेटेड हमने तत्वबोधिनी सभा देख ली है, तत्वबोधिनी पत्रिका देख ली है, ठीक है। बाद में ब्रह्म समाज में ये मर्जर कर दिया गया था, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शन हमने कर लिए। नेक्स्ट ऑप्शन की क्वेश्चन देखते हैं, who founded Tattvabodhini Sabha, ठीक है। तत्वबोधिनी सभा किसने फाउंड किया? देवेंद्र नाथ टैगोर ने फाउंड किया था, हम सभी बात जानते हैं। केशव चंद्र सेन भी इससे रिलेटेड रहे हैं, ब्रह्म समाज से रिलेटेड। बाद में ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया जो पार्ट है, उस ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया एक दो डिवीजन हो गया, तो ये इस ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया डिवीजन का जो पार्ट है इसके पार्ट रहे। राजा राममोहन राय हो चुके हैं, ईश्वरचंद्र विद्यासागर हो चुके हैं, ठीक है। Next question is Who is called as आधुनिक भारत के निर्माता, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन एस एस सी में एक बार पूछा गया था। तो आधुनिक भारत के पिता तो कहा गया है राजा राम राय, राजा राममोहन राय, अगर वो ऑप्शन है तो आंसर वो ठीक हो जाता है। तो who is called as आधुनिक भारत के निर्माता, अगर आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में किसी को पूछा जाता है तो वो लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है, क्योंकि इंडियन रेलवे इन्होंने शुरू की थी, ठीक है, इंडियन रेलवे की शुरुआत की थी। इन्हीं के टाइम पे एटीन फिफ्टी थ्री का एक्ट आया था जिसमें इंडियंस को पार्टिसिपेट करने का मौका मिला है ओपन एग्जाम से सिविल सर्विसेज में। इंडियन पोस्ट ऑफिस की शुरुआत भी इन्होंने की थी, ठीक है। Indian post office were started, also Indian telegraph भी इन्होंने स्टार्ट किए थे। तो इसकी वजह से जो एक मॉडर्न लुक आया कम्युनिकेशन के साधनों में, पोस्ट ऑफिस में, रेलवे में, ट्रांसपोर्ट में, तो ये आधुनिक भारत के निर्माता इसलिए इनको कहा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ एक ऑप्शन दे दिया जाए राजा राम मोहन राय और ये भी हो तो फिर आंसर राजा राम मोहन राय आ जाएगा। और इन चार ऑप्शनों में अगर देखें तो ये हो गए लॉर्ड डलहौजी। यहाँ हमें पता है इल्बर्ट बिल से रिलेटेड है। Ilbert Bill was introduced by Lord Ripon and इसको विरोध हुआ और विरोध होने की वजह से इसको वापस लेना पड़ा। आप सभी बताइए मुझे कमेंट करके इल्बर्ट बिल क्या था, ठीक है, क्योंकि ये मैं बहुत बार रिवाइज कर चुका हूँ, आपको भी टिप्स पे आ जाना चाहिए इस टाइम पे। इसके अलावा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है इनके द्वारा इंट्रोड्यूस की थी, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस को हम देख चुके हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सिविल सर्विस की शुरुआत की थी, इंडियन पुलिस सर्विस की शुरुआत की थी, ठीक है। इसके अलावा जो है परमानेंट सेटलमेंट यानी कि स्थायी बंदोबस्त, ये क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार बार आते रहते हैं एग्जाम में। विलियम बेंटिक से रिलेटेड हम कई चीज़ें कर चुके हैं, सती बैन इन्होंने किया था, ठीक है। उसके अलावा first first governor general of India थे, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, क्योंकि इनको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल से बना दिया गया था governor general of India in eighteen thirty three act में, उससे पहले वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे। अब ये इसके अलावा मैकाले की जो शिक्षा नीति आई थी, ठीक है, वो भी विलियम बेंटिक के टाइम पे आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, who establish Asiatic Society in Bengal. Asiatic Society Bengal में किसने एस्टेब्लिश की थी? तो Asiatic Society was establish in Bengal for the purpose of study of indigenous religions, मतलब जो यहाँ के रिलीजन थे, लोकल रिलीजन थे, उसको स्टडी करने के लिए और उससे रिलेटेड टेक्स्ट को स्टडी करने के लिए, कैसे लोगों को, ये लोग किन किन चीज़ों को मानते हैं, कौन सी चीज़ों से इनको कंट्रोल किया जाए, क्योंकि ये ईसाई तो है नहीं जो ईसाई ला से इनको कंट्रोल करे। तो that was establish by William Jones. William Jones ने इसको एस्टेब्लिश किया था, ठीक है, और इसमें इनकी हेल्प की थी वॉरेन हेस्टिंग्स ने।
ठीक है, तो वॉरेन हेस्टिंग्स उस समय पे जो है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे और उन्होंने विलियम जोन्स को जोन्स को इनवाइट किया to establish Asiatic Society in Bengal. और ये इनका एक पर्पज़ था तो कि इंडियंस के जो रिलीजन है हिंदू और मुस्लिम, इन दोनों रिलीजन्स की टेक्स्ट बुक को पढ़ा जाए, ट्रांसलेट कर किया जाए, ताकि इन रूल्स को समझा जाए जिसको ये ज़्यादा मानते हैं। जैसे उस समय पे कुछ बुक्स है जैसे मनुस्मृति, उसको भी जो है इन्होंने ट्रांसलेट किया, विलियम जोन्स ने किया था। ठीक है, इसके अलावा एक और बुक थी जिसका नाम है भगवत गीता। ठीक है, इसको भी चार्ल्स विल्किंस ने जो है विल्किंस इन्होंने जो है ये क्वेश्चन पूछा जाता है और ये भी पूछा जाता है किसने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया, तो ये कर्म का सिद्धांत दिखाता है और ये जो है जो जाति व्यवस्था और जो चीज़ें हैं उन सब चीज़ों को बताता है जिस पे लोगों की बहुत ज़्यादा मान्यता थी, तो इनको ये ट्रांसलेट किया गया इनके द्वारा। ठीक है, हेरियन हेनरी डेरोजियो, विलियम बेंटिक हो चुके हैं कई बार। Augustus Hicky, he started the first Indian newspaper. ठीक है, इंडियन न्यूज़पेपर इस, किसके द्वारा जो स्टार्ट किया गया, ऑगस्टस हिक्की के द्वारा। The name was the Bengal Gazette. ठीक है, the Bengal Gazette was started by Augustus Hicky. ठीक है, और ये फर्स्ट इंडियन न्यूज़पेपर है that was of English language, English language का था ये। ठीक है, हिंदी लैंग्वेज का अगर पूछे तो Udant Martand was the first Hindi language newspaper of India. ठीक है, अब देखते हैं, ये हो गया विलियम बेंटिक बहुत बार हो चुका है, आपको बार बार नहीं करवा देंगे। हेनरी डेरोजियो, ठीक है, इससे रिलेटेड जो है एक व्यक्ति विशेष में करवाएंगे, थोड़ा सा ये ये जो है उसमें करवाना पड़ेगा क्योंकि इससे कुछ क्वेश्चन आते हैं। हालांकि सोशल रिफॉर्म, हाँ सोशल रिफॉर्म में ये आएगा, ये सोशल रिफॉर्म में आएगा। विलियम जोन्स हम कर ही चुके हैं, विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। हेनरी डेरोजियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं जो हम इकट्ठे ही आपको करवाएंगे। ठीक है, वो क्वेश्चन थोड़े से थोड़े से यूनिक से क्वेश्चन है। Which one is not correct, इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। वेल्जली ने सब्सिडरी अलायंस शुरू किया था, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। Permanent settlement was started by Dalhousie, ये गलत है। Permanent settlement was started by Cornwallis. ठीक है, इसमें क्या किया जाता था कि वन टेंथ टेन इलेवेंथ जो है पार्ट ब्रिटिश को देना पड़ता था और वन इलेवेंथ जमींदार को खुद रखना होता था। और इसमें परमानेंटली जो है एक सेटलमेंट कर दिया गया था कि कितना होगा, चाहे बाढ़ आए चाहे सूखा पड़े, लेकिन इतना तो देना ही पड़ेगा रेवेन्यू, मतलब इतना तो लैंड रेवेन्यू जो उनको देना ही पड़ेगा उपज का। तो इसकी वजह से जो है ये बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान करने वाली चीज़ थी जो कि कॉर्नवालिस ने शुरू की थी। तो रॉबर्ट क्लाइव ने डुअल गवर्नमेंट स्टार्ट की थी, बिल्कुल ठीक है। और रायतवाड़ी बंदोबस्त जो है that was started by Thomas Munro in Mumbai and Madras. तो ये भी जो है क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
Which one is not correct, ठीक है, इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है? एक इनमें से करेक्ट नहीं होगा, बाकी सब करेक्ट होंगे। The liberator of press, बिल्कुल चार्ल्स मेटकाफ, देखिए मेटकाफ हाउस है दिल्ली के अंदर, आप यहाँ जाएंगे रिंग रोड से तो वहाँ पर बना हुआ है। और लिबरेटर ऑफ प्रेस, ठीक है, इनको लिबरेटर ऑफ प्रेस कहा जाता है क्योंकि पहले जो है प्रेस पे बहुत सारी जो रेस्ट्रिक्शन लगी हुई थी, बैन लगे हुए थे, तो इनको जो है प्रेस की स्वतंत्रता का जो है जनक कहा जाता है। चार्ल्स मेटकाफ ने वो सारी रेस्ट्रिक्शंस को हटा दिया था, ये तो ठीक हो गया, तो ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता। तो father of local self government of modern India is Lord Ripon, बिल्कुल ये लिबरल थे, हम इसको बता चुके हैं कि उदार, सबसे उदार यही थे, इन्होंने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को एस्टेब्लिश किया। Doctrine of lapse that was started by Dalhousie, so this is not, ठीक है, this is not right, ये गलत हो गया, तो हमारा आंसर भी यही हो गया। Bengal division was done by Curzon, Lord Curzon in nineteen zero five, और इसी की वजह से जो है हम देखते हैं कि स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट होता है इसके रिएक्शन में, इसको वंदे मातरम मूवमेंट भी कहते हैं, ठीक है, नाइनटीन ज़ीरो फाइव में। बिल्कुल ये हो गए हमारे चारों ऑप्शंस क्लियर, और हमारा सही आंसर हो गया डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, जो कि करेक्ट नहीं मैच किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जल्दी से बढ़ते हैं। The separate electorate provision for Muslim was proposed first time in, मुस्लिमों के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट जो है उसका प्रोविजन कैसे, पृथक निर्वाचन का प्रोविजन कौन कब स्टार्ट किया गया? तो देखिए नाइनटीन ज़ीरो नाइन में मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आए थे। मैंने आपको बताया था कि नाइनटीन ज़ीरो सेवन में सूरत में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था and there was division in the Congress in Naram Dal and Garam Dal, ठीक है, तो डिवीजन हो जाता है यहाँ पर। गरम दल वाले कह रहे थे कि ये अंग्रेज जो हैं ये कुछ नहीं करने वाले हैं, हमें अपने मूवमेंट को अगले स्टेप पर लेके जाना चाहिए। और एक नरम दल वाले कह रहे थे कि we are not ready for a new new change, हम चाहते हैं कि लोग अभी और चीज़ें सीखें और उसके बाद पॉलिटिकल तरीके से ट्रेंड हो। तो यहाँ पर इस विवाद पे ये डिवीज़न हो जाता है, और डिवीज़न होने के बाद जो है इन पे कार, देखिए नरम दल वालों को एक एक कहते हैं ना कि पर्क देने की कोशिश की गई थी कि हम रिफॉर्म करने वाले हैं, इसलिए आप गरम दल वालों से दूर हो जाइए। लेकिन ये जब ये पर्क का डिक्लेरेशन किया तो इसमें बताया गया कि सेपरेट इलेक्टोरेट इस्टेब्लिश कर रहे हैं हम, सेपरेट इलेक्टोरेट जो है वो इस्टेब्लिश कर रहे हैं, मतलब मुस्लिम के लिए। उसमें क्या होता था कि एक मुस्लिम को बस एक मुस्लिम ही वोट दे सकता है, उसके आसपास रहने वाले कोई हिंदू या दूसरे धर्म के लोग वोट नहीं देंगे, ठीक है। तो ये एक मुस्लिम सिलेक्शन करेगा मुस्लिम को ही, तो इसकी वजह से जो है मुस्लिम और हिंदुओं को अलग कर दिया गया। और ये जो इसी का रीज़न हुआ कि भारत जो है बाद में सेपरेट इलेक्टोरेट को बाद में कांग्रेस ने जब नाइनटीन सिक्सटीन में मान लिया तो इसकी वजह से जो है डिवीज़न की तरफ भारत चला गया। तो ये हमारा मोर्ले मिंटो रिफॉर्म है जो कि इसके अंदर ये फर्स्ट टाइम जो है फर्स्ट टाइम जो है इंट्रोड्यूस किया गया था। उसके बाद इसको रिपीट किया गया नाइनटीन नाइनटीन में, और यहाँ पर सिखों को भी ऐसे कर दिया गया, लेकिन मुस्लिम्स को जो है इस तरीके से जो है सेपरेट करने का जो डिवाइड एंड रूल का फॉर्मूला था वो लास्टली जो है कामयाब हो गया, ठीक है।
ये भी नहीं है, इसमें तो डिक्लेरेशन की गई थी कि लैप्स की जो नीति है वो जो हड़प की नीति है उसको हटा दिया गया है। ये ये बाद में आए थे, तो ये ये बहुत डिटेल में पढ़ने पड़ेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन बताने का फ़ायदा नहीं, इससे क्या क्या क्वेश्चन पूछते हैं, जब इनको डिटेल में करवाएंगे तभी हम इसकी बात करेंगे। Who is known as liberal viceroy of British India? British India का लिबरल वाइसराय किसको कहा जाता है? ठीक है, देखिए who is known as liberal, उदार वाइसराय किसको कहा जाता है? तो ब्रिटिश इंडिया का तो लॉर्ड कर्जन तो बहुत सख्त थे, ये भी सख्त थे, ये भी सख्त थे, और ये हो गया उदार लॉर्ड रिपिन। ठीक है, ये इंडियंस के पर्पज से जो है उनके बेनिफिट के लिए बहुत ठीक थे। लॉर्ड कर्जन क्यों थे? क्योंकि इन्होंने जो है यूनिवर्सिटी एक्ट लेके आए ताकि यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो है वो पार्टिसिपेट ना कर पाएँ। ठीक है, कोलकाता यूनिवर्सिटी एक्ट लेके आए थे, तो इसकी वजह से इनका जो है बहुत ज़्यादा हेट करते थे लोग। इसके अलावा नाइनटीन ज़ीरो फाइव में इनके द्वारा जो है बंगाल का डिवीज़न किया गया, जिसकी वजह से हेट के पर्पज से जो है इन्होंने जो है राष्ट्रवाद की भावना, नेशनलिस्ट भावना को और भड़काने का काम किया। जितना ये काम करते थे रिएक्शन में जो है और ज़्यादा राष्ट्रवाद की भावनाएं जो है भड़कती थी। सेम चीज़ लिंटन के साथ है, इन्होंने जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेके आए और जितना ये रिप्रेशन करने की कोशिश कर रहे थे उतना ही राष्ट्रवाद की भावनाएं वो जो है भड़कती रहती थी, और इसकी वजह से जो है ये भी जो है इनका भी जो है रोल रहा, राष्ट्रवाद की भावनाएं रिएक्शन के रूप में भड़की इनके रिएक्शंस के रूप में। तो ये भी लिबरल नहीं थे। और लॉर्ड वेल्जली ने भी ऐसा ही कुछ काम किया था, सब्सिडरी अलायंस जो लेके आए थे, सब्सिडरी अलायंस की वजह से लोकल जो जितने राज्य थे उनको जो है बांधने की कोशिश की गई थी। ठीक है, इसकी वजह से ये एक कारण बना था, अठारह एटीन फिफ्टी सेवन का जो विद्रोह हुआ उसका एक कारण बना था, पॉलिटिकल रीजन था। Which governor general started participation of Indian in civil service exam? तो देखिए कौन से गवर्नर जनरल ने इंडियंस के पार्टिसिपेशन को जो है स्टार्ट किया इन सिविल सर्विस एग्जाम। तो इंडियंस का पार्टिसिपेशन हुआ किसमें? डलहौजी के टाइम में एटीन फिफ्टी थ्री का एक एक्ट आया था जिसमें ओपन एग्जाम से जो है पार्टिसिपेशन किया जाने लगा। इससे पहले जो है नॉमिनेट किया जाता था बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो थे वो इकोनॉमिक विंग थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, जो कि सीधा नॉमिनेट कर दिया करती थी सिविल सर्वेंट्स को, और वो ब्रिटेन से होते थे मोस्टली। तो हम देखते हैं कि Satyendra Nath Tagore Satyendra Nath Tagore was the first Indian who was selected in this civil service exam. ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं कि एक और बंदे का नाम हमें याद रखना चाहिए, सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस जो है वो भी इसको पास कर लेते हैं, लेकिन पास करने के बाद वो रिजाइन कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके फादर चाहते थे कि वो पढ़े, वो कहते थे कि आप पढ़ने से बच रहे हैं, उस वो कहते हैं ठीक है आप यही कहते हैं तो मैं इसको पास कर लेता हूँ, फिर बाद में मैं इसको करूँ ना करूँ ये मेरी मर्जी है, मैं मेहनत से नहीं डर रहा हूँ। तो ये इन्होंने भी पास किया था। तो सही आंसर हो गया डलहौजी। लिंटन, कर्जन, वेल्जली पिछले को पिछले में भी रिपीट हुआ है। तो हम यहीं पे इसको स्टॉप करते हैं। होपफुली आपको ये सब समझ में आया होगा, ठीक है, सब चीज़ें समझ में आई होगी, नहीं आई है कुछ भी कन्फ्यूजन है, डाउट है तो ज़रूर आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगा कि जब तक संघर्ष नहीं होगा तब तक सफलता का फ़ायदा भी नहीं है। जब आप संघर्ष करके पहुँचेंगे, जीत के पहुँचेंगे, तो आप वहाँ कॉन्फिडेंस से जॉब कर पाएंगे। तो अगर आपके पाँव में, अब सफ़र में पाँव में छाले नहीं पड़े तो फिर फ़ायदा क्या है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके हाथों में जो है छाले नहीं पड़ रहे हैं काम करते हुए तो फिर आप काम ही क्या कर रहे हैं। थोड़ा सा मैं इसको इस तरीके से कह रहा हूँ कि आपको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। आपको फील होना चाहिए जब सिलेक्ट हो सिलेक्ट हो, एक प्राउड मोमेंट होना चाहिए आपके लिए कि देखो मैंने मेहनत की और देखिए मैंने सफलता भी प्राप्त की। तो किसी भी लड़ाई को आधे में नहीं छोड़ना है, ठीक है। हार गया पर मरता क्यों है, अगर हार ही गए हैं तो मरने की बात थोड़ी है, फिर से संघर्ष कीजिए। और मध्य समर है, अभी तो लड़ाई के बीच में पहुंचे हो तो टरता क्यों है, मतलब क्यों इससे को अवॉइड कर रहे हो आप। जो हार गए हो तो मरे नहीं हो, और अभी तो बीच लड़ाई में, अभी से बीच में छोड़ के क्यों जा रहे हो। युद्ध चलेगा मरते दम तक, ठीक है। ये तो कहने की बात है, मरते दम तक, इसको नेगेटिव लेने की जरूरत नहीं है। मतलब आपको संघर्ष तो करना ही पड़ेगा, तो संघर्ष करने की हैबिट डालिए, आपकी लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। संघर्ष से बचेंगे तो अभी ऐस करेंगे दो चार साल तो आपकी पूरी ज़िंदगी ख़राब रहेगी, अभी दो चार साल जो है ज़्यादा मेहनत करेंगे तो आपकी पूरी ज़िंदगी अच्छी रहेगी। तो ये चीज़ को ध्यान रखिए और अपना टाइम वेस्टिंग नहीं करना है, बिल्कुल पॉजिटिव रहना है। You can do, ये ध्यान रखना, कोई स्पेशल दिमाग की ज़रूरत नहीं है, सभी के अंदर इक्वल दिमाग है, बस उसको यूज आप कितना कर रहे हैं। शार्प कर दीजिए बार बार रिवीजन करके अपने माइंड को, ठीक है, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। फिर से मिल फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए।